हेलो व्यूवर्स वेल्कम तुमा चैनल सिंगिल विंडो सॉलीशन तो आज हम बनाने वाले हैं ब्रेट से बनने वाला एक केक जो की बन जाएका 60 तो 70 रुपीज में ही और इसके इंग्रेडियंट्स बहुत इजीली अविलेबल भी हो जाएंगे हमें मार्केट में और इसके हमारा वैनिला एसेंस फ्लेवर के लिए डाल रहे हैं यह है मिल्क मिल्क जो है वह हमें लगेगा राउंड टू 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 ट्री ग्लासस यह है हमारी टू टी फ्रूटी यह डेकोरेशन के लिए है बिलकुल ऑप्शनल है यह है हर्शीज का चॉकलेट सिरप अगर अविलेब और एक चॉपिंग बोड बस इतनी चीजों से हम केक बना लेंगे सो आईए अब हमारा बहुत टेस्टी सा केक बनाना स्टार्ट करते हैं उसके लिए हम डाल रहे हैं एक ग्लास दूद मिक्सिंग बोल में इस दूद में हम मिक्स करेंगे सबसे पहले यह है हमारा शुगर प यह भी है 3 4th cup मेदा, शुगर पाउडर और मिल्क पाउडर तीनों सेम रेशो में होना चाहिए हमारे और जो हमारा मिल्क होगा वो होगा 4 टाइम्स आफ इस इसका मतलब यह होगा कि अगर हमारा एक बोल मेदा, शुगर पाउडर और मिल्क पाउडर है तो हमें चार कप जो या फिर के अलावा विस्क कुछ भी चीज यूज कर सकते हैं और यह सभी चीज अगर अविलिबल नहीं है तो आप इवन वेजटीबल चॉपर जो आता है हैं वाला वो भी यूज कर सकते हैं तो अब यह मैं इस बीटर से बीट अ कर रही हूं से इसमें थोड़ा मिल्क और मैं विलकर यह प्रव जाने बिलकुल अच्छ है तो एलावा जा डेर आप लि8 लाक डाला है और इसे बीट और इसे वह भी बीट कर रही है बिलकुल अच्छे से सो ड़िए इसकी निस बहुत सोफ्ट हो जाए यह मेरे जो बेटर रहे मेरे ऀसकी ऑनिल्कुल ऐसी होनी चाह तक पकाते रहना है चममच चमें चलाना है चेहर और फिर नेचे चिपक जाएगा अब दाल रहे हैं अब दाल रहे हैं तोड़ा सामे इसमे जादा डालोंगी विकर्स फ्लेवर इसका अच्छा लगता है इसमें टोटल हमने एराउंड 1 टेबल स्पून समें डाल दिया है वनि येलो एक तरह का food color है. इससे color बहुत अच्छ होएगा हमारा. इससे हमें बिल्कुल जरा सा डालना है विकास इससे color बहुत जल्दी आता है. डाक color cake वे अच्छे कम लगते हैं. specifically yellow orange colors. ये तो अच्छे नहीं लगते हैं. बिल्कुल लाइट सा color लाना है. इसके एक पेंच होना चाहिए हमारा कल्या बस हमें इस बैटर को और राउंड दस मिनट तक कुक करना है और कांडिनेस चमत चलाते रहना है अगर हम स्पून बीच में नहीं चलाएंगे तो ये जल जाएगा अब ये देखते हैं ये दस मिनट हो गए है इस टाइम पर हमें अपना केश बंद कर देना है और देखना है कि इस बैटर की कंसिस्टेंसी सही है या नहीं इसलिए अब आप देखिए ये बैटर हमारा विल्कुल थिक श्रीखन जैसा लग रहा है और ऐसा ही बैटर हमें चाहिए है इससे स्चीर करेंगे हम पहले येस बिल्कुल अच्छी कंसिस्टेंसी है इससे स्टोब से अब नीचे उतार लेंगे और इससे अच्छे से मिक्स करने की कोशिश करेंगे इससे अभी हमें रेश्च करने के लिए रखना रहेगा अराउंड 10-15 मिनट्स हमें इसे छोड़ना पड़ेगा जब तक हमारी आइसिंग रेडी हो रही है हम शुगर सिरप रेडी कर लेता है इसके लिए मैंने एक बोल में पानी लिया है पूरा और उसमें में डालने वाली हूँ में civils को अब्रेड ड़ेड अश्च के ड़ेड पहले ईजब आईसे स्लैसे हमें ड्रेड करनी पढ़ेंगी मैंने टोटल चार एवे दिया TWO दो कर्के मैं उसके स्लैसेश को कट करूंगी इसके ऐज़ इज़ को जो हमें साइड सेinka रना है अच्छी sharp knife लेना है हमें और इसके edges को ऐसे cut करते जाना है जैसे मैं cut कर रही हूँ यह आप देख सकते हैं यह दो bread की हमने edges पूरी cut कर ली हैं ऐसे ही हम बाकी सभी bread की भी edges को cut कर लेंगे सभी bread में आइसे ready कर ली है अब इसके बाद देख लेते हैं हमारा sugar सिरफ जो है इसकी sugar dissolve हुई है या नहीं sugar dissolve हो चुकी है आईए अब icing देख लेते हैं आइसे हमारे काफी गाडी हो चुख यह रिष्ट करने के बाद इसमें हमें और मिल्क करना अभी मैं:「 हाफ़ ग्लास से हुड़ा कम मिल्क कर रही हूं और इसके बाद हम जब beaten out करेंगे को हमें DNA जाएद करना होगा, इसमें मिक्स कर रही हो मैं रही हो और बेतर को मैं फिर से बीट आउट कर रही हो अ किल कुल सॉ कई है है हमें 7-8 मिनट के लिए जैसे ही इसमें लंग्स नहीं रहेंगे यह रेडी हो जाएगा हमारा आइसिंग के लिए यह देख सकते हैं आप flowing consistency है बेटर की बिल्कुल बस अब यह बिल्कुल रेडी है आइसिंग करने के लिए आईसिंग करने के लिए हमारा सबकुष रेडी है ये स्पेचुला है, मिक्सी वाला ये हमने ले लिया है इससे हम स्प्रेड आउट करेंगे अपनी आ 행 को जिस भी ट्रे है प्लेट में आप केक को डेकरेट करना चाहते हैं वो ले सकते हैं, मैं इस ट्रे में कर रही हूँ अभी सो पहले हमारी bread बारबर हिले नहीं इसलिए हम नीचे थोड़ी icing cream लगा देंगे मैं spatula की help से लगा रही हूँ यहाँ पर हम टूटल आठ bread का cake बना रहे हैं आप चाहें तो आप 4 का भी बना सकते हैं अब इसके बाद हम bread रख रहे हैं एक left side में और एक और bread है हमारी right hand side पर यह जो है नीचे icing के कारण चिपक गई है bread को soft बनाने के लिए अब हम यहाँ पर डालने वाले हैं sugar syrup यह मैं दोनों bread पर यह sugar syrup डाल रही हूँ sugar syrup को हमें अच्छे से bread पर spread कर देना है sugar syrup complete होने के बाद अब यह मैं icing को spread कर रही हूँ जो spatula था mixi वाला उसी से icing को हमें evenly spread करना है और इसी same process को हमें हम जितनी भी layers बनाते हैं 2, 3, 4, 5, 6 उन सभी पर follow करना है यह हमारी first layer है इस पर हम spread कर रहे हैं icing cream यह हमने दूसरी bread ले लिए है अब second layer के लिए इसे रखा है इसी के पास में हम एक और bread रख रहे हैं यह हमारी second layer set हो गई है इस पर हम डाल रहे हैं sugar syrup और फिर से यह icing cream spread कर रहे हैं आइसिंग cream को अच्छा से evenly spread कर देना है हमें और इसको decorate करने के लिए बीच में हम टूटी-फूटी का मैं यूज कर रही हूँ इसे हमें spread कर देना है पूरी layer पर इससे केक में थोड़ा अच्छा flavor भी आ जाएगा और केक दिखने में भी अच्छा लगेगा इसके उपर हमने अपने केक की third layer लग दी है फिर से शुगर सिरप डाल रहे हैं हम इस third layer पर भी और ये icing cream लग गई है हमाई third layer पर now here comes fourth layer ये शुगर सिरप और ये icing फिर से spread कर दी है हमने मैंने चार layers का cake बनाया है आप चाहें तो layers बढ़ाया कम कर सकते हैं देख सकते हैं आप अभी side में cream नहीं लगी है हमारी अब हमें icing cream को side की edges पर लगाना है जिससे वो edges भी softer है हमारी so spatula की help से हमें से spread करेंगी evenly बिलकुल अब हमारी edges पर भी icing almost लग चुकी है मैं और complete करती जा रही हूँ जैसे हमारी चारो तरफ की edges पर icing लग जाएगी पूरा complete हो जाएगा उसके बाद हम आगे का इसका decoration करेंगी आप देख सकते हैं ये icing कितनी अच्छी दिख रही है विलकुल smooth सा रखना है हमें इसे और ये है हमारा Hershey's का chocolate syrup इससे हम करने वाले हैं decoration इससे हमारा cake में और ज्यादा अच्छा beautiful color आ रहा है अब देखते जाहिए zigzag pattern बना रही हूँ मैं जो कि simply कोई भी बना सकता है देख लीजिया हमारी icing के उपर ये chocolate flavor बहुत ही अच्छा दिख रहा है देखे आप उसके बाद मैंने उसके opposite side zigzag बना दिया है ये है tutti fruity हमारी इसको पूरी edges पर हम लगा दे रहे हैं आप चाहें तो लगाएं चाहें तो ना लगाएं मुझे पॉस्टनल ये अच्छा लगा है इसलिए मैं लगाया है अब लिया है ये हमने gems का packet इससे मैं heart बनाने की कोशिश कर दे रही हूँ ये अल्स वो तो cake वैसे ही बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है जैसा कि आप देख पा रहे है हमारा cake बहुत ही अच्छा बना है बहुत ही डिलिशिस लग रहा है देखने में ही आप मेरी आइसिंग को अच्छे से देख सकते हैं कैसे उसमें से चॉकलेट डॉप हो रही है इसे हम साइड से चाहें तो क्लियर कर सकते हैं बड़ चॉकलेट क्यों हटा ना तो इसके मैं नहीं हटा रही हूँ आप चाहें तो आप साइड से इसकी एज़स को क्लीन कर सकते हैं आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है हमारा केक आप जरूर ट्राइ कीजिएगा इस केक को अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिएगा थांक्यू सो मच्छ